उत्तर प्रदेश तीन थाने, साढ़े पच्चीस किलोमीटर के दायरे में, इसी दायरे में होती हैं छह हत्याएँ, आरोपी एक। कत्ल का तरीका हूबहू एक जैसा। मृतकों के परिजन न्याय की उम्मीद में थानों के चक्कर काटते रहे, लेकिन पुलिस अपनी धुन में काम करती रही। मामला बरेली से राजधानी लखनऊ पहुँचा, पुलिस पर दबाव बढ़ा। कार्रवाई के लिए 22 टीमें गठित की गईं, पंद्रह हजार सीसीटीवी कैमरे खंगाले गए। लखनऊ के दबाव में जाँच हुई तो पुलिस को हत्याओं में पैटर्न भी नजर आने लगा और कड़ियाँ भी दिखाई देने लगीं। गांव-गांव जाकर लोगों से जानकारी इकट्ठा की गई। तीन स्केच बने। तमाम मशक्कत के बाद आरोपी पकड़ा गया। फिर जो कहानी सामने आई वो किसी फिल्म से कम नहीं थी। एक आरोपी पकड़ा गया, पुलिस ने उसको साइको किलर का नाम दिया। आज इसी साइको किलर की कहानी सुनाएँगे, लेकिन हत्याओं की क्रोनोलॉजी देखिए। एक जुलाई 2023 पचपन बरस की प्रेमवती की हत्या। 21 जुलाई 50 साल की धनवती की हत्या। 1 नवंबर पैंसठ साल की महमूदन की हत्या। 9 नवंबर पैंसठ साल की ओमवती की हत्या। 20 नवंबर पैंसठ साल की दुलरो देवी की हत्या और 26 नवंबर को उर्मिला देवी की हत्या। इसके आठ महीने बाद 2 जुलाई 2024 को 35 बरस की अनीता की हत्या। ये सभी हत्याएँ थाना शाही और शीशगढ़ के अंदर हुई हैं। पहले तो पुलिस इस सभी हत्याओं की तफ्तीश अलग-अलग कर रही थी, लेकिन जब इनके साथ एक पैटर्न पुलिस को नजर आया तो इन सभी महिलाओं की उम्र जो है इसमें 45 से पैंसठ बरस थी। जब ये पैटर्न पुलिस को समझ में आया और लगा कि सभी महिलाओं को गला घोट कर मारा गया है और महिला अगर साड़ी पहनी हुई थी तो आरोपी उसके पल्लू से गला घोट देता था और अगर सलवार सूट में है तो उसके दुपट्टे से गला घोंटता था। ये पैटर्न जब पुलिस को पता चला तो सभी हत्याओं की कड़ियां एक साथ जुड़ती हुई नजर आईं। पुलिस ने 22 टीमें गठित करके काम शुरू किया। पंद्रह हजार सीसीटीवी कैमरे खंगाले गए, 600 नए कैमरे लगे, डेढ़ हजार फोन नंबरों की जांच हुई। गांव वालों की मदद से पुलिस ने आरोपी के तीन स्केच बनवाए। पुलिस थाने, चाय की दुकान, टैक्सी स्टैंड पर स्केच लगाया पुलिस वालों ने। गांव वालों को किसी भी हलचल की जानकारी देने को कहा गया। गांव वालों ने पुलिस को अलर्ट कर दिया था। फिर पुलिस को आरोपी की जानकारी दी। 9 अगस्त को पुलिस ने गांव वालों की मदद से आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। एसएसपी बरेली अनुराग आर्या ने पूरे मामले की जानकारी दी। बताया कि आरोपी का नाम कुलदीप है, वो पत्नी के साथ मारपीट करता था तो पत्नी कुछ साल पहले उसे छोड़कर चली गई। उसके बाद से उसका मानसिक संतुलन ठीक नहीं रहा। आरोपी ने इन घटनाओं को कैसे अंजाम दिया, सुनिए खुद एसएसपी अनुराग आर्या की जुबानी।
जो पिछले एक सवा साल में इसके द्वारा घटनाएँ की गई हैं उसके बारे में इसके ये लगभग एक ही एरिया है जिसमें घटनाएँ कारित हुई, छः की छः घटनाएँ। वहीं पे तीन गांव हैं, उन तीन गांव में इसकी दो गांव में इसकी बहनें हैं और एक गांव में इसके एक रिश्तेदार हैं। ये उन ती-, तीन में से किसी ही, किसी एक गांव में अपना ठिकाना ढूंढता था और उसके बाद क्योंकि वहाँ लोकल रहने वाला है, वहाँ का एरिया बहुत अच्छे से जानता है, तो दिन में ये पगडंडियों के रास्ते, चकरोड़ के रास्ते खेत खेत घूमता था और ऐसा स्थान चिन्हित करके ये देखता बेसिकली ये था कि किस खेत में अकेली महिला है जो काम कर रही है, क्योंकि दिन में महिलाएं अक्सर जाती हैं चारा काटने के लिए या खेत में काम करने के लिए, और ऐसी महिलाओं को टारगेट करके ये उनसे, अ, उनके पास पहुंचता था। या अगर इसको कहीं पगडंडी पे रास्ते पे महिला मिली तो ये महिलाओं से बातचीत करने में बहुत सहज तरीके से बातचीत करता है। इसकी कुछ वीडियोस भी हमारे पास हैं जिसमें अनजान महिलाओं से, अ, पुलिया पे बैठ के बातचीत कर रहा है। तो ये बहुत सहज तरीके से बातचीत करता था और उनको सुनसान जगह पे ले जाके, जो थोड़ा 10-20 मीटर दूर खेत में ले जाके उनसे सेक्सुअल फेवर्स के लिए अप्रोच करता था। जैसे ही महिला ने विरोध किया या महिला ने मना किया तो ये तत्काल बहुत एग्रेसिव हो जाता है, हाइपर एग्रेसिव हो जाता है और इसके द्वारा, अ, उनका गला दबाते हुए और उनकी साड़ी के पल्लू से, और एक केस में जिसमें महिला ने सूट सलवार पहन रखा था, अ, उसमें उनकी चुनरी को इस्तेमाल करते हुए उनका गला दबाते हुए बाईं तरफ गांठ इसके द्वारा मारी गई।
एसएसपी ने यह भी बताया, आरोपी हर हत्या के बाद निशानी के तौर पर मृतक का कोई भी सामान ले ज़रूर जाता था। सामान कैसा, उसकी बिंदी, कभी लिपस्टिक, कभी साड़ी का ब्लाउज का कोई किनारा।
एक और चीज़ सामने आई है कि ये हर घटनास्थल से एक ट्रॉफी के रूप में, जो कि इस तरह के अपराधियों का एक, अ, की फीचर देखा गया है, कुछ ना कुछ लेके जाता था। और उसमें ये दो केसेस में जो हसिया महिला के पास थी, महिला ने जब विरोध किया तो उसी हसिया को ये लेके गया, वो दोनों बरामद कर ली गई हैं। एक केस में ये एक ब्लाउज़ का टुकड़ा और, अ, लिपस्टिक और बिंदी ये लेके गया, वो भी इसने जहाँ पे उसको ये रखता था वो बरामद कर लिया गया है। एक आधार कार्ड भी बरामद किया गया है।
पुलिस की पूछताछ में आरोपी ने बताया कि हत्या करने के बाद महिला के गले में कपड़े से गांठ बांध देता था, जिससे ये सुनिश्चित हो जाए कि महिला की मृत्यु हो गई है। आरोपी कुलदीप कुछ धाम धाम नहीं करता था, पास के गांव में बहन या रिश्तेदारों के घर खाना खा लेता था, बाकी इधर उधर घूमता रहता था। आरोपी कुलदीप बरेली गांव के बाकरगंज थाना नवाबगंज क्षेत्र का रहने वाला है। उसकी मां की मृत्यु हो चुकी है। पिता बाबूराम ने उसकी मां के रहते हुए दूसरी शादी कर ली थी। पुलिस पूछताछ ने बताया है कि पिता उसके सामने उसकी मां को दूसरी बीबी की कहने पर अक्सर मारता था। उसकी सौतेली मां की उम्र 45 साल है। उसके बाद से ही वो 45 साल की उम्र से ज़्यादा की महिलाओं को अपना शिकार बनाता था। साइको किलर अब पकड़ा जा चुका है, पर आगे की कार्रवाई की जा रही है। इस पूरे मुद्दे पर आपकी क्या राय है, आप कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा।